Growth and development के टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज हम टॉपिक कवर करने वाले हैं principle of growth and development. हम growth and development का डिफरेंस और डेफिनेशन, एक्सपेक्ट क्या-क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं। तो आज हम पढ़ेंगे principle of growth and development की क्या-क्या प्रिंसिपल होते हैं development और ग्रोथ के। तो यहाँ पर 10-12 प्रिंसिपल्स होते हैं जिनसे हम समझ सकते हैं कि development कैसे कैसे होता है पूरे लाइफ स्पान में। तो फर्स्ट है principle of heredity and environment, मतलब कि जो development और ग्रोथ है वो heredity पे भी डिपेंड करती है और environment पे भी, दोनों का प्रोडक्ट ही ग्रोथ और development को अफेक्ट करता है। जैसे हमारे पेरेंट्स कैसे हैं, उनकी जीन्स, उनके क्रोमोसोम्स के थ्रू हमारे अंदर, अ, जो भी development और ग्रोथ की प्रोसेस होगी हम उसको पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकते हैं। हमारी आँखों, आँखों का कलर, बालों का कलर, बालों की शेप, टेक्सचर, हमारी बॉडी की हाइट, बॉडी के जो प्रोपोर्शन होता है वो भी, वो कहीं ना कहीं हमारी heredity पे अफ-, अ, फ़र्क डालता है, अफेक्ट करता है। लेकिन जो हमारा environment होता है वो भी हमें अफेक्ट करता है। अब ज़रूरी नहीं है कि environment मान लो काफ़ी अच्छा है, अ, लाइक जैसे ठंडे इलाके जो होते हैं उनमें क्या होता है कि कलर काफ़ी फेयर होता है। तो अगर हमारे यहाँ का कोई बंदा है, इंडिया का कोई बंदा है, वो अगर, अ, फॉरेन कंट्री में, ठंडी वाली कंट्री में जाके ठंडे इलाके में रहता है, तो वहाँ पे एक दो जनरेशन के बाद उनके कलर में चेंज आना शुरू हो जाएगा। तो पूरे तरीके से heredity जो है वो इफ़ेक्ट डालती है, लेकिन environment जो होता है वो भी हमारी बॉडी में धीरे-धीरे चेंज लेके आता है और जो दोनों का प्रोडक्ट होता है उसका अफेक्ट पड़ता है हमारे development पे और ग्रोथ पे। फिर है प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी, कि जो ग्रोथ और development है वो कंटिन्यूटी या कंटिन्यू रहते हैं पूरी लाइफ स्पान, लाइफ स्पान के लिए। लेकिन ग्रोथ है वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद रुक जाती है और development जो होता है धीरे-धीरे वो, अ, लाइक चलता रहता है पूरी लाइफ टाइम के लिए, लेकिन, अ, यूनिफॉर्म वे में नहीं चलता कि आज भी इतने परसेंट हो रहा है कल भी इतने ही परसेंट होगा, ऐसा नहीं है। वो कभी रुक जाएगा, लेकिन हाँ होता रहेगा, नेग्लिजिबल होगा, कभी स्पीड फास्ट हो जाएगी, लाइक कभी हाइट एकदम से निकलने लग जाती है एक एज ग्रुप में, अ, फिर रुक भी जाती है एक स्टेज पे आके। लेकिन ये है कि पूरी लाइफ टाइम वो चलता रहता है, हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, लेकिन चलता रहेगा वो। Principle of general to specific, general to specific मतलब एक हम पहले, अ, जनरल, अ, से, अ, स्पेसिफिक की तरफ हम बढ़ते हैं जब भी ग्रोथ और development होता है। मेनली यहाँ पे हम development की बात कर रहे हैं। जैसे, अ, बेबी होता है तो वो पूरे बॉडी को मूव करता है, जब रोएगा तो हाथ पैर सब कुछ चलाएगा, वो पूरी बॉडी से रोता है एक तरीके से। लेकिन जैसे जैसे बच्चा ग्रो होता है, अडल्ट फॉर्म की तरफ जाता है, तो रो, रोता है तो सिर्फ उसकी आँखों से आप पता लगा सकते हो कि वो रो रहा है। उसकी आँखों में से आंसू निकलने शुरू हो जाएंगे, वो पूरे हाथ पैर नहीं मारता बाद में। तो जनरल टू स्पेसिफिक, पहले पूरी बॉडी रिएक्ट कर रही थी, फिर स्पेसिफिकली आईज रिएक्ट कर रही है उसकी, तो एक चेंज आता है स्पेसिफिक बिहेवियर में, ये भी growth and development में होता है। फोर्थ है प्रिंसिपल ऑफ individual difference. हर एक बच्चा अलग होता है, तो हर एक बच्चे का जो growth and development होगा वो भी अलग-अलग होगा। अब ज़रूरी नहीं है कि एक बच्चा ला-, लाइक उसकी टेंथ क्लास में ही हाइट बढ़ गई और दूसरा बच्चा है उसकी, उसके साथ वाले की टेंथ क्लास में उतनी हाइट नहीं बढ़ी, तो ये कंपलसरी नहीं है कि उसकी उसी एज में आके उसी टाइम पीरियड में उसकी हाइट बढ़नी चाहिए थी। क्या पता वो ट्वेल्थ में आए, इलेवन ट्वेल्थ मतलब उसके एक दो साल बाद तक भी उसकी हाइट ग्रो करे और उससे भी लंबा चला जाए। तो सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। अ, ज़रूरी नहीं है कि सबकी हाइट एक पर्टिकुलर, अ, लाइक लेवल पे ही जाए, कुछ छोटे रह जाते हैं लेकिन वो दूसरे एरियाज़ में काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी क्रिएटिव होते हैं, कुछ और स्किल्स होती है उनकी, ठीक है, सबका अलग-अलग interest होता है, उसमें भी उसका इफ़ेक्ट भी development पे काफ़ी पड़ता है। तो development सब बंदे अलग-अलग हैं, सब इंसान अलग-अलग हैं, तो development की जो प्रोसेस होती है वो भी सब में अलग-अलग होती है, जो रेट ऑफ development होता है वो भी अलग-अलग होता है सब में। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब है कि एक तरीके से, अ, वही कि सारी चीज़ें एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में पहले वो रिएक्ट करता है, लाइक उसको आप बोल सकते हो होल टू पार्ट या पार्ट टू होल, लाइक पूरी बॉडी रिएक्ट करती है पहले, फिर हम स्पेसिफिकली एक चीज़ की तरफ जाते हैं। फिंगर मूवमेंट होता है बाद में, पहले हम पूरे हाथ को हिलाते थे, अ, फिर फिंगर से हम पेन वैन पकड़ना और छोटी-छोटी चीज़ें भी करना सीख जाते हैं। तो बहुत सारे मूवमेंट्स हैं, बहुत सारी मसल्स हैं हमारी, वो मिलके काम करती है, तब हम एक काम को कर पाते हैं। तो ये हो गया इंटीग्रेशन। लाइक, अ, मुझे रनिंग करनी है तो मेरे सिर्फ पैर पैर मूव नहीं करेंगे, उसमें मेरे हाथ भी मूव करते हैं, अ, मेरी मसल्स हाथ वाली, लाइक पूरे चेस्ट की, शोल्डर की, सारी बॉडी मेरी मूव करेगी उस काम को करने के लिए, उस रनिंग को करने के लिए कि मैं बेस्ट कर पाऊँ उसमें। हमारे हाथ मूव करते हैं तो हम स्पीड ज़्यादा बढ़ा पाते हैं। आप कोशिश करोगे ना हाथ रोक के दौड़ने की तो आप उतना तेज़ नहीं दौड़ सकते हो। लाइक हम खाना खाते हैं तो खाना तो हम मुंह से खाएंगे, लेकिन हमारी जो हाथ की मूवमेंट है, हाथ की मसल्स हैं, वो भी उसमें अपना पार्टिसिपेशन कर रही है कि खाना उठा के हमारे मुंह तक लेके आना है। तो क्या है, हमारी पूरी बॉडी कोऑर्डिनेट करती है काम को करने के लिए, उसी को हम इंटीग्रेशन बोल रहे हैं। फिर प्रिंसिपल ऑफ प्रेडिक्टेबिलिटी, हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कैसे development होगी, किस लेवल तक होगी, क्या करेगा बच्चा जाके, उसकी फिजिक कैसे होगी, अ, उसका मेंटल लेवल आईक्यू कैसा होगा, किस फील्ड में कितना अच्छा कर सकता है। तो ये हम पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकते हैं।
प्रिंसिपल ऑफ सेफेलोसोडल कि हेड टू टो की तरफ जाती है जो हमारी development होती है वो। जैसे एक बच्चा होता है तो बच्चा एकदम से चलने नहीं लगेगा, आप उसको ऑब्जर्व करोगे तो छोटा बच्चा जो होता है वो सबसे पहले अपना सर का वजन संभालना सीखता है। शुरू शुरू में तो उससे सर का वजन भी नहीं संभलता, धीरे धीरे वो अपने हेड को बैलेंस करना सीखता है। उसके बाद अपने हाथों पे काबू पाता है, लाइक हाथ से कोई चीज़ उठाना सीखता है, फिर वो बैठना सीखता है, बैठ के बैलेंस बनाना सीखता है कि मैं इधर उधर लुढ़क ना जाऊँ। उसके बाद धीरे धीरे वो लाइक ऐसे चलते चलते सरकते सरकते खड़े होके अपने पैरों पे चलना सीखता है। तो जो हमारा development है वो हेड टू टो चलता है, मतलब सर से पैर की तरफ चलता है। धीरे धीरे हम कंट्रोल करते हुए लास्ट में पैर पे कंट्रोल करते हैं। फिर है प्रिंसिपल ऑफ प्रोक्सिमोडिस्टल, मतलब centre to periphery. Centre to periphery कैसे कि पहले पूरा हाथ पूरे पैर मूव करते हैं, उसके बाद हम धीरे धीरे लाइक हाथ को कंट्रोल करते हैं कि कैसे हमें हाथ कितने उसमें हिलाना है। ऐसे नहीं कि हम कैसे ही मारते जाएंगे, छोटे बच्चे होते हुए ऐसे ही हाथ पैर मारते रहते हैं, बाद में वो रिएक्ट करते हैं कुछ चीज़ पकड़ने के लिए, बेशक पकड़ी ना जाए लेकिन उसको पता है कि मुझे राइट हैंड हिलाना है तो वो एक हैंड मूव करेगा अपना। धीरे धीरे वो पूरे हाथ को ऐसे मारता है किसी भी चीज़ पे, आप ऑब्जर्व करोगे तो पकड़ा नहीं जाता उससे, उसके दिमाग में शायद चलता होगा कि मैं पकड़ लूँ, लेकिन इतना कंट्रोल उसके हाथ पे नहीं रहता। जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती है, वो एक साल की तरफ आने लगता है तो वो पूरी फिंगर्स पे कंट्रोल कर लेता है। धीरे धीरे वो एक छोटी चीज़ को उठाने की कोशिश करता है और वो लास्ट में उठाना सीख जाता है। तो सेंटर टू पेरिफेरी चलती है जो हमारी development चलता है वो। नाइन्थ प्रिंसिपल ऑफ चेंजेस, कि चेंजेस होंगे development में, लाइक Physical चेंज हो रहे हैं कि कोई चीज़ हाइट वेट हमारी बढ़ती है, कुछ हमारे पुराने फीचर्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं। जैसे पहले ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में बाल होते थे ह्यूमन बॉडी पे, लेकिन जैसे जैसे टाइम बदला है हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत नहीं रही है या हम कपड़े पहनने लग गए हैं तो वो घर्षण जो होता है उसकी वजह से हमारे जीन्स में भी चेंज आ जाते हैं और धीरे धीरे वो चीज़ें गायब होने लगती है। फिर है principle of maturation and learnin कि development जो है वो प्रोडक्ट ही maturation का और learning का है। हम जैसे जैसे सीखते जाते हैं, जैसे जैसे हम एक बड़ी एज में या जैसे जैसे एज हमारी बढ़ती जाती है तो हमारा maturation लेवल भी बढ़ता है और learning भी बढ़ती है। पहले बच्चा उसी चीज़ को असली मानता है जो उसको कंक्रीट फॉर्म में दिखती थी, उसको सामने दिखती थी वो चीज़ होती थी, लेकिन जैसे हम छुपाते हैं तो वो सोचता है कि वो चीज़ गायब हो गई। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे उसकी एज आती है तो वो समझने लगता है कि वो चीज़ छुपाई गई है, मेरे सामने नहीं है, लेकिन उस चीज़ का वजूद है। तो प्रिंसिपल ऑफ maturation और learning है वो डेवलप, उनका प्रोडक्ट ही development है। Then आता है development is spiral, कि जो development है वो लीनियर फॉर्म में नहीं है, वो इस तरीके से स्पाइरल फॉर्म में है।
स्पाइरल फॉर्म कैसे कि ज़रूरी नहीं है कि development हर स्टेज पे होता ही जाएगा, सेम स्पीड रहेगी, ऐसा नहीं है। जैसे स्पाइरल होता है ना कि ऐसे घूमता है पूरा राउंड राउंड, फिर एक ब्रेक आता है, फिर से वो अपनी इनिशियल स्टेज पे जाता है, फिर से एक तरीके से रोटेशन आता है उसका। तो उसी तरीके से development का है कि जो development है वो स्पाइरल फॉर्म में चलता है। कभी-कभी काफ़ी तेज़ हो जाती है उसकी स्पीड, फिर वो थोड़ा बैक भी हो सकता है और फिर से मूव आगे फॉरवर्ड करता है। Then twelfth है प्रिंसिपल ऑफ यूनिफॉर्मिटी, कि यूनिफॉर्म वे में होगा एक तरीके से, मतलब ज़रूरी नहीं है कि यूनिफॉर्म वे चलेगी उसकी लाइफ टाइम के लिए, यूनिफॉर्म नहीं होता है, हर स्टेज पे स्पीड अलग-अलग होती है, कभी स्लो हो जाता है, कभी फास्ट हो जाता है। अ, इस तरीके से हमारा पूरा development का जो प्रोसेस है वो चलता है। तो इन प्रिंसिपल्स पे डिपेंड होता है हमारा development प्रोसेस। और हमारी एजुकेशन फील्ड में हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमारे टीचर्स हैं उनको ये ध्यान देना चाहिए कि जो हर बच्चा है वो अलग-अलग है, तो उनका development प्रोसेस भी अलग-अलग होगा। किस स्टेज पे बच्चा है वो किस चीज़ में development होगा, लाइक हाइट कब होगी उसकी बढ़ेगी, तो इस चीज़ पे हम, हमें उनको क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। जैसे हम प्रैक्टिकली देखते हैं ना, बच्चों को क्रिटिसाइज़ करते हैं टीचर कि देखो तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ रही है, ये छोटा रह गया है, ठीक है। इस तरीके से हमें ये भी ध्यान देना चाहिए कि जो बच्चे के फी-, अ, Physical फीचर्स हैं वो पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, हेरिडिटी जो होती है वो इफ़ेक्ट डालती है इस चीज़ पे। तो हमें उनके कलर का, उनके फेशियल फीचर्स का, बॉडी का जो प्रोपोर्शन है उसका, उनके बालों की शेप का, इस तरीके से मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। हर environment जैसे अलग-अलग होता है, अलग-अलग environment से बच्चे आते हैं, तो उन सब की रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि उनका जो environment और हेरिडिटी है उनकी वजह से वो उस तरीके से हैं। और सब अलग-अलग हैं क्योंकि सब अलग-अलग एरिया से आए हैं, सब एक अलग बच्चा है, सब इंडिविजुअल है, उनकी अलग आइडेंटिटी है। तो हर चीज़ को हमें रिस्पेक्ट करते हुए और सबको एक तरीके से यूनिफॉर्मिटी में, अ, लेके चलना है। तो इस concept को लाइक इन प्रिंसिपल से हम समझ के बच्चे को एक अच्छे लेवल पे हम ला सकते हैं, अच्छा development उनका होगा अगर हम एक अच्छी, अ, मेंटलिटी के साथ चलते हैं। तो ये पूरी वीडियो हो गई प्रिंसिपल ऑफ development और ग्रोथ के ऊपर। और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को आगे बढ़ाने में हेल्प करिए और अपनी नॉलेज में भी, अ, development करते रहिए। Thanks for watching this, this video और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।